That glam couple की डाइवोर्स की खबरें सुर्खियों में बनी हुई हैं, जहां एक तरफ ऋषि ने आकर जो बयान दिए उसके बाद लोग काफ़ी ज़्यादा हर्ट हैं। हालांकि लोगों को इस चीज़ का आभास पहले ही हो गया था कि दोनों के बीच में कुछ गड़बड़ चल रहा है, क्योंकि दोनों ही व्लॉग्स नहीं डाल रहे थे, दोनों ही अपनी इंस्टाग्राम शेयर तो करते थे स्टोरीज़, बट एक दूसरे को शेयर नहीं करते थे। इसके बाद बीइंग ऋषि ने ऋषि ने बीइंग ऋषि का चैनल बना लिया और उसमें अपनी वीडियोस डालनी शुरू कर दी, जिसमें कि हिमांशी कहीं भी दिखती नहीं थी। बट ये न्यूज़ कंफर्म तब हुई जब ऋषि ने अपने नए चैनल बीइंग ऋषि पर आकर अपने डाइवोर्स और सेपरेशन की बात कही। इसके बाद लोग अलग-अलग अटकलें लगा रहे हैं। कुछ लोग बता रहे हैं कि ये लोग अपने चैनल को हाइप देने के लिए और न्यू चैनल को ग्रो करने के लिए ये सब ड्रामा कर रहे हैं। कुछ लोग कह रहे हैं कि अभी दोनों एक दूसरे को स्पेस दे रहे हैं, बाद में दोनों एक हो जाएंगे। कुछ कह रहे हैं कि दोनों के डाइवोर्स हो चुका है और सब अलग-अलग बातें बना रहे हैं। इस पर Youtuber के भी अलग-अलग रिएक्शन आ रहे हैं। जहां लक्ष्य चौधरी ने इनके बारे में बात करते हुए कहा कि किस तरीके से इतने हैप्पी कपल दिखाते थे और अचानक से ये सब होकर क्या कि ये सब जो चलता है Youtube पर, ब्लॉगर्स पर, अब इन पर भरोसा ही करना बंद कर दे, ये सब झूठ होता है, या फिर इन लोगों को पहले एक दूसरे की कमियां नहीं दिखती और अलग होने के बाद में इनकी कमियां दिखने लगती है। इस तरीके के रिएक्शन दिए हैं। इसके अलावा आपको हम बता दें कि दोनों ने इंस्टाग्राम पर एक दूसरे को अनफॉलो कर दिया है। हालांकि हिमांशी ने पहले अनफॉलो किया और उसके बाद फॉलो कर लिया। हिमांशी ने ऋषि के परिवार वालों को भी अनफॉलो कर दिया है। साथ में हिमांशी और ऋषि ने दोनों ही अपने इंस्टाग्राम से एक दूसरे की सारी पोस्ट भी डिलीट कर दी है। हिमांशी की एक दो पोस्ट बची हुई है, पर वो भी फ्यूचर में शायद डिलीट हो जाएंगी। इसके अलावा हिमांशी ने अपने Youtube चैनल का नाम जो that glam girl से that glam couple बन गया था, उसका नाम भी अब चेंज कर दिया है। यानी कि दोनों के साथ में आने की या दोनों को एक दूसरे को स्पेस देने की बात नहीं बनती। अगर स्पेस ही देना होता और ये उम्मीद होती कि दोनों कभी साथ में आ जाएंगे तो वो इस तरीके की दोनों हरकत ही नहीं करते। जैसी वो लोग हरकतें कर रहे हैं उससे तो यही जाहिर होता है कि दोनों के बीच में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हुई थी, जिस वजह से दोनों का सेपरेशन हुआ है। क्योंकि नॉर्मल वे में अगर सेपरेशन होता तो इतनी नफरत और इतने एक दूसरे से दूसरे अलग होना, ये चीज़ें एक अलग हो जाती। खैर जो भी है, हम दोनों की लाइफ के लिए आगे फ्यूचर के लिए विशेष देते हैं कि दोनों की लाइफ में जल्दी सब कुछ सही हो जाए। और अगर ये सब दोनों का सिर्फ एक दूसरे को टाइम दे रहे हो अलग होने का, तो वो भी जब सब कुछ जल्दी सही हो जाए। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you so much.